इस वीडियो में जानेंगे एक IPS officer CO, ASP, SP, SSP का प्रमोशन किस पोस्ट तक हो सकता है, टॉप पोस्ट इनकी कौन सी होती है और जब शुरुआत में नया नया कोई IPS OFFICER बनता है तो शुरुआत में उसे किस पोस्ट पर तैनात किया जाता है और इन सारे अधिकारियों के कौन से बैच होते हैं। आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर होंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर लाइक करें। चलिए आते हैं अपने टॉपिक पर। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक आईएएस और एक IPS OFFICER बनने के लिए सबसे पहले यूपीएससी क्वालिफाई करनी पड़ती है। यूपीएससी में जब इनकी अच्छी रैंक आती है वो बनते हैं आईएएस, उनसे कम वाले बनते हैं IPS OFFICER. तो आप जानते हैं कि एक IPS OFFICER जो होता है उसकी शुरुआत कहाँ से होती है। जब एक IPS OFFICER कोई बनता है तो उसे किस पोस्ट पर तैनात किया जाता है शुरुआत में, और उसका प्रमोशन जो है वो किस टॉप पोस्ट तक होता है। तो सबसे पहले बात करेंगे हम असिस्टेंट SP के बारे। जब कोई IPS OFFICER बनता है तो शुरुआत में सबसे पहली वर्ष उसे असिस्टेंट SP का पद दिया जाता है। तब उनके बैच पर एक स्टार और IPS लिखा होता है। जब एक वर्ष पूरा बीत जाता है तब दूसरे वर्ष भी वो असिस्टेंट SP रहते हैं, लेकिन उनके बैच पर 2 स्टार और IPS लिखा होता है। जब उनके 2 साल कंप्लीट हो जाते हैं तो उसके बाद उनका प्रमोशन होके उन्हें DSP का पद दे दिया जाता है। जब वो DSP बनते हैं तो उन्हें 3 स्टार और IPS लिखा होता है, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, DSP को कहीं-कहीं ACP भी बोलते हैं और कहीं-कहीं CO भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद जब उनका DSP से प्रमोशन होता है तब उन्हें बनाया जाता है एडिशनल SP, और जब वो एडिशनल SP बनते हैं तब उनके बैच पर एक अशोक स्तंभ और IPS लिखा होता है। लेकिन देखिए, आपको यहाँ पे कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं लोग कि अगर आप एडिशनल SP को शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे तो यहाँ उनको भी एएसपी बोल सकते हैं, और अगर असिस्टेंट SP को आप शॉर्ट फॉर्म में कहेंगे तो यहाँ पर भी एएसपी आपको बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना, एक होता है असिस्टेंट SP और एक होता है एडिशनल SP, ठीक है। तो जब एडिशनल SP बनते हैं तो वहाँ पर एक अशोक स्तंभ और IPS लिखा होता है। उसके बाद जब एक एएसपी का प्रमोशन होता है, जब एक एडिशनल SP का प्रमोशन होता है, तब वही IPS अधिकारी बनते हैं SP. SP को जैसा कि आप जानते हैं वो जिले का, जिले की पुलिस का सबसे बड़ा पुलिस अधिकारी होता है। जब वो SP बनता है तो उसके बैच जो होता है उस पर एक अशोक स्तंभ और एक स्टार और लिखा होता है IPS. जब एक SP का प्रमोशन होता है फिर वो बनते हैं SSP, senior superintendent of police. जब एक अधिकारी IPS अधिकारी SSP बनता है तब उसके बैच पर 2 स्टार, एक अशोक स्तंभ और IPS लिखा होता है।
SSP के बाद उनका प्रमोशन होता है, फिर वो बनते हैं DIG. आपने DIG का नाम अक्सर सुना होगा, जिसकी फुल फॉर्म होती है डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल। जब एक IPS अधिकारी DIG बनता है तब उसके बैच पर तीन स्टार और एक अशोक स्तंभ होता है और लिखा होता है IPS. जब DIG के बाद पोस्ट आती है, DIG के बाद जब उनका प्रमोशन होता है, फिर वो बनते हैं आईजी, इंस्पेक्टर जनरल। जब एक IPS officer inspector general IG बनता है तब उनके बैच पर एक स्टार, तलवारों के निशान और IPS लिखा होता है। आईजी के बाद पोस्ट आती है, फिर आती है एडीजीपी, एडिशनल डीजीपी। जब एक IPS OFFICER एडिशनल डीजीपी बनता है, एडीजीपी बनता है, तब उसके बैच पर एक अशोक स्तंभ, तलवारों के निशान और IPS लिखा होता है। फिर आती है डीजीपी। डीजीपी जब एक IPS OFFICER बनता है तब उनके बैच पर सेम टू सेम, यानी कि एडिशनल डीजीपी जो एडीजीपी होते हैं और डीजीपी के जो बैच होते हैं वो बिल्कुल सेम टू सेम होते हैं। दोनों के बैच पर अशोक स्तंभ और तलवारों के निशान और IPS लिखा होता है। अब मैं आपको एक बात बता दूं कि SP जो होता है वो एक नॉर्मल डिस्ट्रिक्ट का होता है, SSP जो होता है वो शहरी डिस्ट्रिक्ट का होता है, और DIG आईजी जो होते हैं वो मंडल लेवल के पुलिस अधिकारी होते हैं, और एडीजीपी और डीजीपी जो होते हैं वो राज्य स्तर के पुलिस अधिकारी होते हैं। इसके बाद उनकी जो सबसे टॉप मोस्ट सीनियर जो टॉप मोस्ट पोस्ट है वो होती है DIB, director of intelligence bureau. अब देखिए इनमें से एडिशनल डीजीपी, डीजीपी और डीआईबी जो हैं, ये ये जो पोस्ट हैं ये सबसे टॉप पोस्ट हैं एक IPS OFFICER की। दोस्तों इसके बाद मैं आपको एक कन्फ्यूज़न जो है, जो सबसे बड़ा डाउट है वो आपका क्लियर कर दूं
कि यहाँ पर देखिए, जैसा कि आप डिस्प्ले में देख रहे होंगे, फर्स्ट नंबर पर तीन स्टार है और एक लाल रंग की पट्टी है बैच पर। सेकंड जो बैच है उस पर तीन स्टार और लाल और नीली पट्टी है। थर्ड जो बैच है उस पर तीन स्टार है ओनली, किसी भी प्रकार की पट्टी नहीं है और कुछ भी लिखा नहीं है नीचे। फोर्थ नंबर पर आप देखेंगे कि तीन स्टार हैं और IPS लिखा है। देखिए यहाँ पर सब के जो चार और जो चार बैच हैं उन पर सब पर तीन स्टार है, लेकिन किसी पर लाल नीली पट्टी या किसी पर कुछ नहीं लिखा है। इसके कारण उनमें बहुत बड़ा डिफरेंस होता है जो कि हम लोग नहीं जानते। चलिए वो भी आपका कन्फ्यूजन दूर कर देते। देखिए सबसे पहले मैं आपको बात करूं सबसे पहले बैच की, जहां पर तीन स्टार और एक लाल रंग की पट्टी है, उन्हें कहते हैं असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर। और सेकंड नंबर जो बैच है जिस पर तीन स्टार और लाल और नीली रंग की पट्टी है, उन्हें कहते हैं इंस्पेक्टर पुलिस, पुलिस इंस्पेक्टर जिन्हें कहते हैं, ठीक है। और कहीं कहीं पर इन्हें फर्स्ट नंबर वाले को एसओ और सेकंड नंबर वाले को एसएचओ कहते हैं, ठीक है। अब बात आती है थर्ड और फोर्थ नंबर वाले को, तो देखिए यहाँ पर दोनों ही DSP हैं, दोनों को ही आप DSP बोलेंगे। जहाँ पर तीन स्टार हैं कोई भी पट्टी नहीं है उसे भी DSP बोलेंगे, और जहाँ पर तीन स्टार और IPS लिखा है उसे भी आप DSP बोलेंगे। DSP को कहीं कहीं ACP भी, ACP और CO भी बोला जाता है, तो ये भी आपको कन्फ्यूजन नहीं होना। लेकिन यहाँ पे अंतर ये है कि जहाँ पर तीन स्टार ओनली हैं वो जो है वो पीपीएस रैंक का अधिकारी है, यानी कि वो पीसीएस क्वालिफाई करके DSP बना है। लेकिन जहाँ पर तीन स्टार और IPS लिखा है वो जो अधिकारी है वो IPS रैंक का अधिकारी है। अब बात करते हैं भाई इनमें क्या अंतर होता है।
तो इनमें सबसे महत्वपूर्ण अंतर है, जैसा कि आप देख सकते हैं DSP, एडिशनल SP, SP और SSP दोनों तरफ जो बैच हैं, दोनों अधिकारियों की जो बैच हैं वो बिल्कुल सेम टू सेम है। अंतर सिर्फ इतना है कि एक तरफ IPS IPS नहीं लिखा और एक तरफ IPS लिखा है। तो यहाँ पर जैसा कि मैंने बताया वो पीपीएस, जिन पर IPS नहीं लिखा वो पीपीएस रैंक के अधिकारी हैं। पीपीएस की फुल फॉर्म है प्रोविंशियल पुलिस सर्विस, प्रांतीय पुलिस सेवा, यानी कि ये जो अधिकारी हैं जिन पर IPS नहीं लिखा है ये अधिकारी अपने प्रांत तक ही सीमित हैं, इनकी ड्यूटी अन्य राज्यों में नहीं लगाई जा सकती है, ये अपने प्रांत में ही सेवा दे सकते हैं। अगर वहीं हम बात करें एक IPS OFFICER की, एक IPS, DSP, SP या मान लीजिए एक IPS OFFICER की, तो एक IPS OFFICER पूरे भारत में किसी भी राज्य में सेवा दे सकता है। एक IPS OFFICER की पूरे भारत में किसी भी राज्य में ड्यूटी लगाई जा सकती है। दूसरा जो महत्वपूर्ण जो अंतर है वो ये है कि जो IPS अधिकारी होते हैं उनका प्रमोशन जल्दी होता है, उनके प्रमोशन में बहुत कम टाइम लगता है। और उनकी, जैसा कि मैंने इस वीडियो में बताया है आपको कि एक IPS OFFICER की टॉप पोस्टें होती हैं DIG, आईजी, एडीजीपी, डीजीपी। अगर वहीं हम बात करें एक पीपीएस रैंक के ऑफिसर की बात, प्रांतीय पुलिस सेवा की बात, तो इनका जो प्रमोशन जो होता है वो बहुत धीमे धीमे होता है और इनकी टॉप पोस्ट जो होती है वो लगभग इनका प्रमोशन जो होता है वो SSP तक ही होता है और SSP तक प्रमोशन होने में इन्हें बहुत अधिक समय लगता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट करके अवश्य पूछें।